Hi beautiful angels welcome to divine family Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है रेनू और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई एक नई सैंड रीडिंग। तो इससे पहले कि सैंड रीडिंग को स्टार्ट करें, मैं अनाउंस करना चाहती हूँ कि 22 जनवरी को मेरा मैजिकल ग्रेटिट्यूड का नेक्स्ट बैच जो है स्टार्ट हो रहा है, नेक्स्ट राउंड स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है इस मैजिकल वर्कशॉप में, जिसमें 28 बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं और आप अपने सबकॉन्शियस माइंड की हीलिंग करते हो, रीप्रोग्रामिंग करते हो, क्लिनजिंग करते हो, और जिससे आपका बिल्कुल ही ज़िंदगी को देखने की जो नज़रिया है, एटीट्यूड है, वो चेंज हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हो जाता है। और इस पॉजिटिविटी की वजह से ही आप अपनी ब्लेसिंग्स को, अबंडेंस को अट्रैक्ट कर पाते हो। तो एक तरह से ये जो कोर्स है आपकी क्लिनजिंग हीलिंग में, आपकी एटीट्यूड को चेंज करने में, साथ में आपको अपनी ब्लेसिंग्स को मैनिफेस्ट करने में भी बहुत हेल्प करता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस कोर्स में तो आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आप रीडिंग से। आज की सैंड रीडिंग होने वाली है कौन से जो कर्मा आपके ओवर ड्यू हो चुके हैं <laughs> जिनका रिजल्ट अभी तक आपको नहीं मिला, उन अच्छे कर्मों का जो रिजल्ट है जो अभी तक आपने किए हैं पास्ट लाइफ के या इस लाइफ टाइम के, तो वो आपको क्या देने वाले हैं, क्या ईश्वर ने सोच के रखा हुआ है, क्या आपको उनका रिजल्ट मिलेगा। और साथ में ये हम लोग ज़्यादा दूर की नहीं इंटेंशन, अगले तीन महीने तक की है मेरी इंटेंशंस यहाँ पर कि अगले तीन महीने में आपको कौन से गुड कर्मा का जो रिज़ल्ट है वो मिलने वाला है, क्या मिलने वाला है आपको। तो बेसिकली ये देखेंगे कि कौन सी पॉजिटिव चेंजेस और बदलाव और ब्लेसिंग्स आपकी तरफ आ रही हैं जो आपके ओवर ड्यू हो चुके हैं गुड कर्मास, और उनकी वजह से ये ब्लेसिंग्स आपकी लाइफ में आ रही हैं, वो हम लोग देखने वाले हैं।
सबसे पहले यहाँ पर ये जो रेड कलर है ना, यहाँ पर बहुत सारा रेड कलर है यहाँ पर टेबल पर, तो ये रेड कलर मुझे स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन को बिल्ड करोगे आप अगले तीन महीने में। किसी के लिए स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन जो है, स्टेबिलिटी जो है, ये लाइफ के हर एक हिस्से में आएगी आपके। आप बिल्ड करने वाले हो रिश्तों में, करियर में, स्पिरिचुअलिटी में, रिलेशनशिप्स में, और कईयों के लिए ये लाइफ के किसी एक हिस्से में हो सकती है, ठीक है, एक या दो हिस्सों में हो सकती है, पर डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन है यहाँ पर किसी ना किसी चीज़ को लेकर। अगर इसके बारे में और मैसेजेस हम लोगों को रिसीव होते हैं तो वो देखेंगे हम लोग। बहुत सारी हैप्पीनेस की एनर्जी है यहाँ पर और डेस्टिनी की एनर्जी है, यानी कि बहुत सारे हैप्पी इवेंट्स, बहुत सारे हैप्पीनेस के पल जो हैं आपकी ज़िंदगी में आएंगे, ठीक है, वो मैनिफेस्ट हो रहे हैं आपके गुड कर्मा जो ओवरड्यू हो चुके हैं, यानी कि ये ऑलरेडी आपको मिलने चाहिए थी ये सारी खुशियाँ, ये सारी ब्लेसिंग्स जो अब हम लोगों को देखने को मिलेंगी अगले तीन महीने में, ठीक है। तो इसमें हैप्पीनेस बिग रोल है यहाँ पर मुझे दिख रहा है। इस येलो कलर से हैप्पीनेस, भर भर के हैप्पी मूवमेंट्स जो होंगे। ज़रूरी नहीं है कि वो बहुत सारी आपकी बिग अचीवमेंट, बिग सक्सेस या उसकी वजह से हो, वो भी हो सकता है, बट डेफिनेटली जो चीज़ें आपने इवन प्रेजेंट मोमेंट की बहुत छोटी छोटी चीज़ों को नहीं इंजॉय नहीं किया, ठीक है, कुछ छोटे छोटे हंसी के पल होते हैं ना, उसको अगर आपने उसको भी पास में इंजॉय नहीं किया है आपने, वो आपको मिलेंगे मोमेंट्स जिसमें आप छोटी छोटी चीज़ों को, छोटी छोटी कोई छोटी सी चीज़ भी अगर ख़रीद के ले आए बाज़ार से तो उसकी इतनी खुशी आपको मिल रही है, ठीक है। तो वो छोटे छोटे खुशी के पल आपके इंक्लूड होने वाले हैं, ये आपके गुड कर्मा का ही रिजल्ट है। डेस्टिनी की एनर्जी है, यानी कि डेस्टिनी की तरफ बढ़ रहे हो, वो भी एक अलग ही तरह की खुशी होगी कि आप फाइनली डेस्टिनेशन की तरफ पहुंच रहे हो, फाइनली आपको क्लैरिटी मिल रही है, फाइनली आप उसके लिए एक्शन ले पा रहे हो। तो अगर आपकी डेस्टिनी कोई बिग गोल्स लिखे हुए हैं, बिग ड्रीम्स हैं, फाइनली आपको समय मिलेगा, फाइनली आपकी हेल्थ बेटर होगी कि आप उसके लिए काम कर सकें, अपने ड्रीम्स के को अचीव करने के लिए, अपने गोल्स जो आपने सेट किए थे, बहुत साल पहले हो सकते हैं कि आपने ये गोल सेट किए थे, लेकिन किसी ना किसी रीज़न से आपको एनर्जी नहीं थी, आपके पास समय नहीं था, आपकी गुड हेल्थ नहीं थी कि आप उसके लिए काम कर सके, लेकिन अब वो आप कर पाओगे, ठीक है, अब आप उस डेस्टिनी की तरफ बढ़ पाओगे।
बहुत सारी चीज़ों के एक्शन मुझे यहाँ पे डेफिनेटली लग रहे हैं इस येलो कलर से कि आपको मस्कुलिन पावर आपकी हाई रहेगी, ठीक है, इन महीनों में, जिससे आपको पूरी तरह से यूनिवर्स चाहेंगे कि आप एक्शन ले सको अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, अच्छी हेल्थ और जो है एक्शन वाली मस्कुलाइन पावर, ठीक है, उसी से आप अचीव कर पाते हो गोल्स को, क्योंकि उसके लिए आप एक्शन ले पाते हो, हाई एनर्जी में रह पाते हो, जिससे आप ब्लेसिंग्स को, सक्सेस को अट्रैक्ट कर पाते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक्शन ले पाओगे, काम कर पाओगे towards your goals, towards your dreams, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियसली जितना आप हार्ड वर्क या एक्शन डालोगे, ठीक है, अपनी पॉजिटिविटी को डालोगे, तभी तो आप अचीव कर पाओगे। तो सबसे पहले यही इंग्रेडिएंट्स आपको दिए जा रहे हैं अकम्प्लिश करने के, ताकि आप डेस्टिनी की तरफ फाइनली आप बढ़ सको, उसके लिए काम कर सको, उसको जाके अचीव कर सको। तो सबसे पहले ये है, और साथ में ये भी हो सकता है कि अगले तीन महीने में आप काफ़ी सारी अचीवमेंट भी रिसीव कर पाएँ अपने इस फोकस, अपने इस पॉजिटिविटी और अपने इस एक्शंस की वजह से। और ये भी हो सकता है कि किसी एक बड़ी ड्रीम्स के लिए आपको कि आप उस तरफ बढ़ रहे हो, आप अचीव कर पा रहे हो, तो वो छोटी-छोटी जो अकम्प्लिशमेंट्स भी आपको ऑन the way नज़र आए अगले तीन महीनों में, दिखनी शुरू हो जाएं कि हाँ सच में आप आगे बढ़ रहे हो, सच में आप प्रोग्रेस कर रहे हो, सच में यूनिवर्स आपकी वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको हेल्प कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर हेल्थ भी मुझे किसी की बेटर होती नज़र आ रही है बहुत ज़्यादा, ठीक है। अगर आपके हेल्थ इश्यूज रहे हैं, ठीक है, काफ़ी स्ट्रगल करते रहे हो आप, डेली रूटीन के भी कामों को ख़त्म करने के लिए स्ट्रगल किए हो आप, और ये उसका रीज़न कोई भी हो सकता है। शायद आप पूरी तरह से अपने आप की केयर नहीं कर पा रहे थे, शायद इस तरह की लेजीनेस या आपकी, अम, लोगों की तरफ से नेगेटिविटी या कोई नज़र का लग जाना, किसी भी तरह की नेगेटिविटी अगर आपकी तरफ भेजी जा रही थी या भेजी गई है या जो भी हुआ है, राइट, अम, या किसी तरह की पास्ट लाइफ्स की कर्सेस थे, जो भी थे यहाँ पर, वो धीरे-धीरे रिमूव हो रहे हैं, क्योंकि उन ब्लॉकेजेस को हटाना, ठीक है, वो रिमूव करना पूरी तरह से, इरेडिकेट करना आपकी लाइफ में से, जड़ से उखाड़ कर फेंकना, वो यूनिवर्स आपके लिए राइट now कर रहा है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तभी तो आप एनर्जी फुल फील करोगे, तभी आप हेल्थी, गुड हेल्थ को आप इंजॉय कर पाओगे। और ऑब्वियसली अगर गुड हेल्थ होगी आपकी, तो आप जो भी अचीव करना चाहें अपनी अबंडेंस के लिए या अपने गोल्स के लिए, ड्रीम्स के लिए, अपनी मैनिफेस्टेशन के लिए, वो उसके लिए आप एक्शन ले पाएंगे। Action plus positive, positive attitude के साथ आप एक्शन ले पाएंगे, आगे बढ़ पाएंगे।
यहाँ पर किसी का फोकस बहुत बढ़ने वाला है, ठीक है? तो ये भी मुझे बताना। आ, तो यहाँ पर किसी का फोकस बहुत बढ़ने वाला है, बहुत ज़्यादा आप सीरियसली फोकस करने वाले हो। I know ये पिछले दो तीन दिन में काफ़ी बार ये मैसेज निकला है और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये कंफर्म भी कर सकते हो कि क्या आप फील कर रहे हो इस एनर्जी को कि आपका फोकस बढ़ाया जा रहा है। पहले जो एनर्जी आपकी स्कैटर्ड थी या चीज़ों को सीरियसली नहीं ले रहे थे, तो अचानक से ये आप चेंज महसूस करोगे, क्योंकि मैं चेंज ये महसूस कर पा रही हूँ। अचानक से आप महसूस करोगे कि आप अपने करियर के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए, अपनी स्पिरिचुअलिटी के लिए बहुत ज़्यादा सीरियसली कदम उठा रहे हो, फोकस हो गए हो, काफ़ी सारे एक्शन ले पा रहे हो। तो ये चीज़ें आप, मुझे लग रहा है कि प्रेजेंट मोमेंट में भी आप इन बदलावों को महसूस कर पा रहे हो, देख पा रहे हो। फोकस बहुत ज़्यादा ज़रूरी इंग्रेडिएंट है जब आप कुछ अचीव करना चाहें। तो ये आपके गुड कर्मा का ही है रिज़ल्ट कि आप दूसरों को, शायद आपने दूसरों को दूसरों की मंजिल हासिल करने के लिए, गोल्स को अचीव करने के लिए कभी ना कभी आपने हेल्प की होगी, ठीक है। तो इसी तरह से यही ईश्वर आपको भी ये ब्लेस कर रहा है इसी तरह से। तो ईश्वर यहाँ पर आपको भी ब्लेस कर कर रहा है फोकस के साथ, कि आपको ये फोकस दिया जा रहा है ताकि आप भी मेहनत करके अपने गोल्स को अचीव कर सको। यहाँ पर हेल्थ की मैंने बात की थी, यहाँ पर आप बेटर फिजिकल, मेंटल, इमोशनल, इन सब तरह की हेल्थ को, बेटर हेल्थ को मैं देख पा रही हूँ यहाँ पर। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना। शायद आपने पास्ट में बहुत कुछ झेला है मेंटली, इमोशनली, और उस वजह से आप बहुत सारी खुशियों को एंजॉय नहीं कर पाए हो अपनी लाइफ को। और अब ये बेटर हेल्थ आपके लिए मैनिफेस्ट हो रही है, ये आपके गुड कर्मा का रिजल्ट है। अगर कोई भी बीमार होता है, पता नहीं ये ऐसा नहीं है कि एग्जैक्टली ऐसा ही होता है या हुआ होगा, लेकिन ये मैसेजेस मुझे जिस तरह से मिल रहे हैं मैं वैसे ही मैसेज को डिलीवर करूँगी, ठीक है। जैसे हो सकता है कि पास्ट में किसी की बैड हेल्थ रही होगी आपकी फैमिली में, या किसी की भी जब आप बैड हेल्थ देखते हो तो आप उसकी सेवा करते हो, आप उसकी केयर करते हो अपनी पूरी दिल से, चाहे उस पर्सन ने कुछ भी किया हो आपके साथ, या उस पर्सन ने चाहे आपको <clears throat> excuse me pen दी हो या कुछ भी डिसरिस्पेक्टफुल हुआ हो, लेकिन जब भी कोई बीमार पड़ता है तो आप उसकी पूरी तरह से टेक केयर करते हो।
पूरे दिल से, ठीक है? किसी भी तरह की आप वो सोचते नहीं हो कि, कि इस पर्सन ने मेरे साथ क्या किया है। तो इस तरह के गुड कर्मा आपने इस लाइफ टाइम में या पिछली लाइफ टाइम्स में अगर कभी किए हैं तो उसका रिज़ल्ट है कि आप बहुत ज़्यादा हेल्थ वाइज भी स्टेबल फील करोगे, मेंटली, इमोशनली भी, फिज़िकली भी, ठीक है? और आप राइट now भी फील कर रहे होंगे अगर ये चेंज धीरे धीरे आपकी तरफ आ रही है, तो ये डेफिनेटली यहाँ पर ये आपके गुड कर्मा का रिजल्ट है और ये हो रहा है। स्लोली ही सही, यहाँ पे मुझे मैसेज मिल रहा है किसी के लिए, स्लोली ही सही आप देखोगे कि आप प्रोग्रेस कर रहे हो, ठीक है ना। जहाँ पर भी आप ग्रोथ देखना चाहते हो वहाँ पे चाहे स्लो ही हो आपके लिए राइट now, लेकिन आप देख रहे होंगे कि स्लोली आप प्रोग्रेस कर रहे हो, ठीक है। तो ये चाहे हेल्थ के लिए भी हो सकता है, वेल्थ के लिए भी हो, आपके करियर के लिए, आपकी स्पिरिचुअलिटी के लिए, आपके स्पिरिचुअल गिफ्ट्स के लिए, आपके चैनल के लिए, आपके जो भी आप कर रहे हो, जहाँ पे भी एफर्ट्स डाल रहे हो, दिल से काम कर रहे हो, वहाँ पे आप देखोगे कि स्लोली ही सही लेकिन आप आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि आने वाले समय में वो ये जो चेंज है वो फास्ट हो जाए, जो आपकी प्रोग्रेस है, आपकी ग्रोथ जो है वो फास्ट हो जाए। यहाँ पे किसी न किसी चीज़ के लिए, हेल्थ के लिए, वेल्थ के लिए स्टेबिलिटी ज़रूर है। यहाँ पर रूट चक्रा की एनर्जी है, तो जितनी भी इनसिक्योरिटीज़ आपकी जा रही हैं, जितनी भी आपको फील हुई रिश्तों के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए, अपने फाइनेंसेस के लिए, आप देखोगे कि धीरे धीरे अगले तीन महीनों में ये धीरे धीरे चीज़ जो है, ये एनर्जी वैनिश हो रही है। आप बहुत ज़्यादा सिक्योर फील करोगे, स्टेबल फील करोगे, आपका ध्यान रखा जा रहा है, आप ये भी महसूस करोगे यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, वो आपका ध्यान रख रहे हैं। और इस तरह की इनसिक्योरिटीज़ को, इस तरह की नेगेटिविटी को, जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते थे अपने प्रेजेंट के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में, फाइनेंसिस के बारे में, अपने रिश्तों के बारे में, वो ये चीज़ें जो है वो निकाली जा रही हैं। ये इनसिक्योरिटीज़ जो है, क्योंकि इनसिक्योरिटीज़ के साथ हम लोग ना इंजॉय नहीं कर पाते लाइफ को, जी नहीं पाते अच्छे से, जब आप किसी भी चीज़ के लिए इनसिक्योर फील कर रहे होते हैं, क्योंकि हम लोगों को इनसिक्योरिटी मतलब खो जाने का डर होता है कि ये हो रहा है, ये आगे जाकर होगा या नहीं, भविष्य में कंटिन्यू रहेगा या नहीं, मेरे फाइनेंसेस ठीक रहेंगे या नहीं, ठीक है। तो वो जो कोई भी चीज़ की इनसिक्योरिटीज़ थी आपकी, जिसके बारे में आप ओवर थिंकिंग या वो कर रहे थे, आप देखोगे कि ये इनसिक्योरिटीज़ आपकी ख़त्म हो रही हैं धीरे धीरे कम हो रही हैं धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं। आप प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय कर पा रहे हो, वो भी आपके गुड कर्मा का रिज़ल्ट है। आपने जितना भी अपनी प्रेयर्स में वो किया है, जितना भी अपने डिवाइन पर इन्वेस्ट किया है, ट्रस्ट को, विश्वास को इन्वेस्ट किया है, साथ में आपने सरेंडर किया है ईश्वर को, ठीक है? तो वो सारी चीज़ें जो हैं और ट्रूली ट्रुथ के साथ आप जुड़े रहे हो, वो सारी चीज़ों का ये रिज़ल्ट है कि आप प्रेजेंट मोमेंट में आ गए हो। काफ़ी आपका शेडो वर्क डन हो चुका है या ऑलमोस्ट हो रहा है और ये आने वाले समय में भी आपको ये नेगेटिविटी आपकी लाइफ में से जाती हुई आपको नज़र आएगी कि धीरे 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 वो ख़त्म हो रही है नेगेटिविटी आपकी लाइफ में। बहुत सारा बैलेंस आ रहा है आपकी लाइफ में। यहाँ पे जॉब के लिए आ रहे हैं कुछ मैसेजेस। आप देखोगे कि आने वाले समय में आप जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारी क्रिएट कर पा रहे हो। उसका रीज़न ये है कि आपने कहीं ना कहीं जो ब्लॉकेजेस को रिमूव कर पा रहे हो या यूनिवर्स आपके लिए बहुत सारी ब्लॉकेजेस को, आपकी नेगेटिविटी को, कर्सेस को वो रिमूव कर रहे हैं, उस वजह से वो एनर्जी जो है क्लियर हो रही है, ठीक है। वो ब्लॉकेजेस हट रहे हैं जो पहले आपकी अबंडेंस में ब्लॉकेजेस का काम कर रहे थे, क्रिएट हुए हुए थे किसी भी रीज़न से, वो कहीं ना कहीं जो है वो हट रहे हैं। तो आप देखोगे कि जॉब में भी आपकी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आ रही हैं। आप बेटर काम कर पा रहे हो, आप बेटर फोकस कर पा रहे हो, आप हार्ड वर्क कर पा रहे हो, आप बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड हो, बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हो अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। उनको आप, आपको राइट now easy लग रहा है कि आप वो कर सकते हो जो आपने सोचा था, ठीक है। आप ग्रो कर सकते हो, आप सक्सेस को पा सकते हो, आप ये भी कर सकते हो, वो भी कर सकते हो। तो इस तरह का कॉन्फिडेंस और पॉजिटिविटी आप में आ रही है। इन दिनों में अगर आप कोई कोई नया काम भी स्टार्ट करोगे जिसकी आपको कॉलिंग हो सकती है, ठीक है, आपको कोई करियर पाथ हो सकता है, उसमें भी आप बहुत सारी अबंडेंस को क्रिएट करने वाले हो। वो करियर पाथ भी आपको आपकी डेस्टिनी की वजह से, आपके गुड कर्मा की वजह से आपको दिया जा रहा है, ठीक है। और अगर आप चांस लेते हो, अगर आप उस कॉलिंग को सुनते हो और आप कुछ नया स्टार्ट करते हो, तो उसमें डेफिनेटली आप अबंडेंस को क्रिएट करोगे, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी जो है डिवाइन की तरफ से डायरेक्टली आपकी तरफ आ रही है।
यहाँ पर बहुत सारे लोगों का मन है बहुत देर से स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड वो कुछ ना कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं, जैसे रेकी हीलिंग स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर tarot readings, tarot reading channel start करना चाहते हैं। कुछ भी ऐसा स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर वो पास्ट में नहीं कर पाए हैं, वो उनके अगेन ब्लॉकेजेस थे, ठीक है, और कहीं ना कहीं उन्होंने अपने ऊपर काम करके उनको हील किया है ब्लॉकेजेस को, या हील करवाया है, हीलिंग ली है, या आपने खुद किया है या हीलिंग ली है, ठीक है, या आपने अपनी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस के थ्रू, जैसे मेडिटेशन करना एवरी डे डेडिकेटेडली, या फिर you know prayers करना, मुझे इस समय इतने समय तक पाठ पूजा एवरी डे करना है, जप करना है, मंत्रा का उच्चारण करना है, जो भी आपने किया है उस वजह से जो इम्प्रूवमेंट हुई है आपकी लाइफ में, आप देखोगे कि अब वो आप के लिए नए दरवाजे खुलेंगे जो आप पहले नहीं कर पाए हो, अब वो इस साल या अगले तीन महीने में वो आप कर पाओगे। वो दरवाजे आपके लिए खुलेंगे कि आप जो भी स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड कुछ स्टार्ट करना चाहते थे वो आप कर पाओगे। अब यहाँ पे मुझे एकदम से मैसेज मिला, कोई कृष्णा का मंदिर बनाना चाहता है अपने घर में या कम्युनिटी के लिए, I don't know, ये छोटा मंदिर या बड़ा मंदिर आप अपने घर के अंदर बनाना चाहते हो या कम्युनिटी के लिए क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है, ताकि लोग आ सकें वहाँ पर, तो ये पॉसिबल हो पाएगा। तो मुझे एकदम से ये मैसेज मिला, जो बहुत प्यारा मैसेज है, क्योंकि हम लोग सोच रहे थे कि आपने वो प्लान किया लेकिन वो पॉसिबल नहीं हो पाया। तो किसी के लिए बहुत मन से किसी का दिल होगा, मन से किसी की इच्छा रही होगी कि उनको कृष्णा का मंदिर बनाना है, ठीक है, और ये हो पाएगा पॉसिबल। तो ये किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए हो सकता है मैसेजेस। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। यहाँ पर किसी के लिए मैसेजेस हैं, वैसे तो कृष्णा के ही मंदिर में आप जाना चाहते हो, ठीक है ना, कोई भी ऐसे जो पुराने मंदिर हैं, या फिर आप कोई भी धार्मिक स्थल पे अगर आपने सोचा था तो वो भी अगले तीन महीने में पॉसिबल हो पाएगा। कोई आपने सोचा था कि मुझे वहाँ उस मंदिर में जाना है, केदारनाथ जाना है, मुझे यहाँ पे वृंदावन जाना है, मुझे कहीं पर भी जहाँ पर भी आपको जाना था तीर्थ स्थल को, ठीक है, जिससे आपका बड़ा मन था बहुत देर से, वो आप कर पाओगे। अगले तीन महीनों में आप उस ट्रिप को ले सकते हो वहाँ उस धार्मिक स्थल पर जा सकते हो, जहाँ पर बहुत देर से आपकी इच्छा थी तो ये इच्छा भी आपकी पूरी होगी, ठीक है? क्योंकि ये शायद ये भी इच्छा शायद हो सकता है कि ओवर ड्यू हो गई है आपके <laughs> जो आप बहुत देर से वो कर रहे थे, आशा रख रहे थे, मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो अब हो जाएगी आपके लिए। आपके गुड कर्मा का रिजल्ट यहाँ पे कोई बड़ा घर लेना चाह रहा था, ठीक है? तो ये भी अगेन किसी एक स्पेसिफिक पर्सन के लिए हो सकता है। तो बड़ा घर लेना चाहता था कोई, क्योंकि उसमें शायद मंदिर बनाना है किसी को बड़ा, या फिर आ, कुछ और ऐसे आ, आ, पाठ पूजा से रिलेटेड कुछ इस तरह से इवेंट्स करना चाहता है, या फिर आ, आ, जैसे एनिमल्स के लिए एनिमल शेल्टर बनाना चाहते हो या कुछ ऐसा करना चाहते हो आप हेल्प करने के लिए, तो वो पॉसिबल हो पाएगा। और साथ में यहाँ पर आ, कोई भी यहाँ पर अगर अगले तीन महीने में कोई घर ले रहा है या मैनिफेस्ट कर रहा था, वो ले पाएगा और बहुत सुंदर होने वाला है वो घर, ठीक है? आपका ड्रीम होम होने वाला है। जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे थे वैसा ही एग्जैक्टली आपको घर मिल सकता है, ठीक है? तो ये आपके गुड कर्मा का रिजल्ट अगले तीन महीने में जो आपको मिलने वाला है। अगले तीन महीनों में आपको किसी की ऐसी सिचुएशन रही होगी, बहुत ज़्यादा किसी की लाइफ में पेनफुल इवेंट्स रहे हैं, ट्रॉमा रहा है, अब्यूज़ रहा है, अब्यूसिव रिलेशनशिप्स रहे हैं, पेन रही है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ है कोई इमोशनली, मेंटली, फिज़िकली भी। तो ये किसी को इन सारी मेमोरीज़ को, इवेंट्स को रिलीज़ करने का, फॉरगिव करने का, you know free करने का, अपने आप को फ्रीडम देने का मौका मिलेगा अगले तीन महीने में, ठीक है? तो कोई ऐसा हो सकता है कि कोई एक जगह पे किसी को वो हुआ तो वो सिटी चेंज कर रहा है, उसकी मैरिज हो रही है, उसका आ, उसको कोई जॉब में बहुत ज़्यादा पेन मिली तो किसी जॉब से या किसी रिश्ते या किसी पर्सन से वो अपने आप को फ्री कर रहा है ताकि वो अपनी लाइफ को एक और मौका दे सके, अपने आप को फ्रीडम दे सके, अपनी सोल को क्लिनजिंग कर सके, हीलिंग कर सके सोल लेवल तक, और अपनी ऑब्वियसली डीएनए हीलिंग कर सके। और उस वजह से वो रिलीज़ कर सके इस सारी पेन को, ट्रामा को, और अपने आप को फ्री कर सके और अपनी लाइफ में एक नया चैप्टर स्टार्ट कर सके, ठीक है? तो ये ये भी किसी के लिए मुझे स्पेसिफिक मैसेज लग रहा है यहाँ पर, जो लाइफ ज़िंदगी जो है उसको ये मौका देगी। एक बच्चों वाली लाइफ किसी को यहाँ पे मिलने वाली है, जिसमें वो बच्चों वाली फ़न एक्टिविटीज़ को एंजॉय कर सके, जुड़ सके शायद बच्चों जैसे फ़न एनर्जी के साथ, शायद अपने बच्चों के साथ दोबारा से अगर कोई उस पल को एंजॉय नहीं कर पाया है जब बच्चे छोटे थे या किसी पर्सनल रीज़न की वजह से तो किसी को ये समय दिया जाएगा दोबारा से इसको you know दोबारा से जीने का। तो थोड़े सी इमोशनल वो है किसी की एक पेरेंट्स की या ख़ास करके किसी मदर की वो हो सकती है फीलिंग्स ऐसी कि उसको भरपूर जीना है अपने बच्चों के साथ, नर्चर करना है, उनको प्यार देना है बहुत ज़्यादा। अगर किसी ने ये नहीं कर पाया पास्ट में और किसी को रिग्रेट है या कुछ भी इश्यूज हो सकते हैं, तो यहाँ पर किसी को मौका मिलेगा वो अगले तीन महीनों में कि वो रीलिव कर सके इन मूमेंट्स को, अपने बच्चों के साथ अच्छा समय बिता सके, अपनी फैमिली के साथ। तो ये कनेक्शन, ये इंटरेक्शन, ये रिलेशनशिप में जो बेहद प्यार, बेहद नर्चरिंग एंड केयरिंग रिसीव भी करना और दूसरों को भी देना, यानी कि दोनों के कप जो है, टू ऑफ कप्स की एनर्जी के साथ जुड़ना, ठीक है, और ऐसे रिश्तों, ऐसे लोगों के साथ जुड़ना जो अब जो है अगर आपका कप एम्प्टी रहा है, जो अब एक दूसरे को इक्वली ही गिव एंड टेक कर सके रिश्ते में, रिलेशनशिप में। तो इस तरह के नर्चरिंग जो है, loving and caring true relationships के साथ आप जुड़ पा रहे हो, ट्रू लोगों के साथ जुड़ पा रहे हो, अनकंडीशनल लव के साथ जुड़ पा रहे हो आप। अगले तीन महीनों में मैं देख पा रही हूँ कि आप इतना ज़्यादा डिवाइन के साथ भी जुड़ने वाले हो, भरपूर डिवाइन लव डिवाइन के साथ समय बिताने वाले हो, प्रेयर्स के साथ, जप के थ्रू, किसी भी तरह से अपने आप को बहुत ज़्यादा कनेक्ट करने वाले हो, जिस वजह से आप महसूस करोगे बहुत डीप डिवाइन लव। जैसे आपकी सोल की क्रेविंग थी बहुत देर से, आपकी सोल चाहती थी, लेकिन किसी ना किसी रीज़न की वजह से आप वो समय नहीं दे पा रहे थे, अब वो डीप लव जो है, डिवाइन लव महसूस नहीं कर पा रहे थे। लेकिन अब ऐसा कुछ चेंज होगा आपकी लाइफ में, या आप रूटीन में कुछ चेंज करोगे, या कुछ ऐसी चीज़ों को छोड़ दोगे अपनी लाइफ में से, डिस्कनेक्ट हो जाओगे, जिससे आपको अपने सेल्फ लव के लिए, अपनी पाठ पूजा के लिए आप प्रायोरिटाइज कर पाओगे, ज़्यादा समय दे पाओगे, कि जिस वजह से आप इस डिवाइन लव के साथ कनेक्ट कर सकें, भरपूर अपनी, अपने आप को you know devote कर सकें डिवाइन लव में, गहराई में उतर सकें। तो मैं यही बोलूँगी, चाहे आप वो लंबी मेडिटेशन करना चाहते हैं, चाहे वो आप you know रोज़ मंदिर जाना चाहते हैं, रोज़ एक घंटा पाठ पूजा के लिए समय निकालना चाहते हैं, जो भी आप कुछ करना चाहते हैं, तो कुछ इस तरह के बदलाव आएँगे अपनी लाइफ, आपकी लाइफ में, जो आप ये कर पाओगे। ये भी आपके अच्छे कर्मों का फल है। जैसे कहा जाता ना कि ईश्वर के घर जाने का भी आ, उसी को वो मिलता है जिसको ईश्वर अलाउ करते हैं, जिसकी किस्मत अच्छी होती है। तो यहाँ पर स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड जो आप करना चाहते हैं ना, वो कर पाएँगे एक्चुअल में। उससे रिलेटेड आपकी जो विशेज़ हैं आपके मन में ही है, चाहे आप वो किसी तीर्थ स्थल पर जाना चाहते थे, चाहे आप और ज़्यादा अपने आप को समय देना चाहते थे डिवाइन के साथ कनेक्शन के लिए, ठीक है, तो वो आप कर पाओगे। यहाँ पर कोई काम भी ऐसा, कोई आपका पैशन हो सकता है, कोई आपका ऐसा काम हो सकता है जिसमें आप और ज़्यादा समय देना चाहते हो, और ज़्यादा उसको, सपोज़ आप एनिमल्स की हेल्प करते हो, ठीक है ना, एनिमल्स को, एनिमल्स की सेवा करते हो, तो आप चाहते हो अरे मुझे थोड़ा टाइम मिलता है, शायद शायद जाके आप कहीं वॉलंटियर करते हो एनिमल्स की हेल्प करने के लिए या सीनियर्स की हेल्प करने के लिए। ये सिर्फ मैं एग्जांपल दे रही हूँ। और आप चाहते हो कि आपको समय और ज़्यादा मिले, आप और ज़्यादा इस सेवा में इन्वॉल्व होना चाहते हैं, इस सेवा को करने में आपका बहुत दिल करता लगता है और आप इसके लिए और समय निकालना चाहते हैं, तो वो आप कर पाओगे। जिसमें भी, जिसमें भी आपके जिसमें भी आपका हार्ट चक्रा हील होता है, जिसमें आप बहुत खुशी महसूस करते हो, जिसमें आपको अनकंडीशनल लव का एहसास होता है, ठीक है, जिसमें आपका दिल लगता है, <laughs> ठीक है। तो बहुत ज़्यादा आज ओवरवेलमिंग मैसेजेस हैं, मेरा गला भी भर आया है। <laughs> तो ये आपको काम करने का मौका मिलेगा, ठीक है। ये आपके गुड कर्मा का ही रिजल्ट है और वो सून आ रहा है, ठीक है। अगर पूरी तरह से नहीं तो अगले तीन महीने में वो शुरुआत ज़रूर होने वाली है, क्योंकि ये रीडिंग ही ओवर ड्यू हो चुका है ऑलरेडी। आपने बहुत लंबा इंतज़ार और बहुत लंबे समय से ये प्लानिंग कर रहे हो कि ऐसा हो जाए, और फाइनली ये कुछ कुछ चेंजेस, किसी के लिए कुछ होंगी, किसी के लिए कुछ चेंजेस, ये अगले तीन महीने में आपको अपनी लाइफ में देखने को मिलेंगी। किसी की यहाँ पे इमोशनल लाइफ में बहुत कुछ हुआ, उस वजह से वो पर्सन ने कहीं ना कहीं you know बाउंड्रीज को क्रिएट कर लिया था, सेवन ऑफ वांड्स की एनर्जी को, कि मुझे किसी के साथ जो है ना अपनी इमोशनल लाइफ को शेयर नहीं करना है, क्योंकि लोग सिर्फ फ़ायदा उठाते हैं, लोग सिर्फ आपको आपकी गलतियाँ निकालते हैं, आपको ब्लेम करते हैं, आपका फ़ायदा उठाते हैं, आपके ट्रस्ट को तोड़ते हैं। तो किसी ने अपने आप को इमोशनल बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होने के बावजूद अपने आप को बाउंड्रीज बना ली हैं, ठीक है, अपने आप को you know shield से ढक लिया है कि मुझे किसी के साथ कनेक्ट नहीं करना है। चाहे कुछ लोग नहीं भी करते हों तंग, या कुछ लोग आपके करीबी भी हों, जेन्युइन भी हो, उनके साथ भी कनेक्ट करना कहीं ना कहीं आपने भुला दिया है, छोड़ दिया है कनेक्ट करना, इंटरेक्ट करना, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपने वो बाउंड्रीज जो बना ली हैं वो सबके लिए ही बना ली हैं, ठीक है, अपने चारों तरफ जो बाउंड्रीज आपने क्रिएट कर ली है, फेंस क्रिएट कर ली है, तो यहाँ पर आप उन बाउंड्रीज को तोड़ोगे, ठीक है, आप वल्नरेबल होगे जिसके साथ आप हो सकते हो, ठीक है, आप वो जो बाउंड्रीज हैं उसको तोड़ोगे आप, ठीक है, जिनके साथ आपको कनेक्ट होना चाहिए उनके साथ आप कनेक्ट होंगे। यहाँ पर अलाउ करोगे लव को बहने का, अपनी इमोशंस के फ्लो को बहने का, ठीक है, कमज़ोर पड़ने का, आप अपने आप को अलाउ करोगे, जो आपने एक तरह का अपने आप को हार्ड बना लिया है कि हाँ मुझे नहीं आ, मुझे इन्वॉल्व नहीं होना, मुझे अपने आप को दुख नहीं देना है, तो आपने कहीं ना कहीं वो अपने चारों तरफ जो सीमाएँ वो कर ली हैं, अपने हार्ट चक्रा को वो प्रोटेक्शन शील्ड डाल दी है, <laughs> ठीक है, तो यहाँ पर आप वो दीवारों को गिराओगे, क्योंकि ईश्वर ने आपको हार्ड पत्थर बनाने के लिए वो नहीं किया था, ठीक है ना? आपको अपनी सेंसिटिविटी को अपनाना है और समझना है कहाँ पे तो वो विजडम जो आपको आ गई है, वो विजडम का आप इस्तेमाल करोगे, क्योंकि अब आपको पता लग गया है कि किसके साथ इन्वॉल्व होना है, आपको किसके साथ नहीं होना है, ठीक है? तो आप ऐसा नहीं करोगे कि मुझे किसी के साथ भी इंटरेक्ट नहीं होना है, क्योंकि सारे लोग ऐसे हैं, नहीं, ठीक है? आप उनको कट ऑफ कर दोगे जिनके साथ इन्वॉल्व नहीं होना, जो सही नहीं है आपके लिए, ठीक है, जो आपका फ़ायदा उठाते हैं, और उनके साथ कनेक्ट करोगे जो सही लोग हैं, जो आपको भी उतना ही प्यार और नर्चर करते हैं। कुछ लोग आपके इस बदलाव से, आप में जो बदलाव आएँगे, काफ़ी सारी चीज़ें वो भी भूल कर, ठीक है, आपकी तरफ आने वाले हैं, ठीक है। यानी कि अगर कोई बहुत बड़ी इस तरह की आप लोगों का मिसअंडरस्टैंडिंग या you know dispute नहीं रहा है, तो वो लोग थोड़ा सा आपको देख के वो बदलने वाले हैं और वो आपकी तरफ आने वाले हैं आपसे कनेक्ट करने के लिए। और आप भी उनको माफ़ करने वाले हो यहाँ पर, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपकी जो चेंजेस आएंगी, पॉजिटिव चेंजेस, वो कुछ लोगों को ट्रिगर करेंगी और वो उस उनमें भी ट्रांसफॉर्मेशन लेके आएंगी। और जब वो ट्रांसफॉर्म होंगे या वो जो उस फ्रिक्वेंसी पर पहुंचेंगे, तो वो एक तरह की आपकी सोल फैमिली की तरह आपके साथ कनेक्ट होंगे, आपकी तरफ वापस आएंगे। तो ये चेंजेस भी आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर। आप लोगों के लिए फाइनल गाइडेंस देख लेते हैं यहाँ पर इस रीडिंग की। I hope आपको ज़रूर अपने लिए कुछ मैसेजेस ज़रूर मिले होंगे। अगर मिले हैं तो लाइक ज़रूर करना प्लीज़, शेयर करना, और अगर आप नए हो तो welcome to the divine family और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। यहाँ पर देख लेते हैं आप लोगों के लिए गाइडेंस देख लेते हैं।
एक तो पेशेंस रखने की ज़रूरत है। कभी जो भी चीज़ें मैंने यहाँ पे बोली, जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, पेशेंस, थोड़ी सी और पेशेंस। जैसे मैंने पहले बोला, जो मुझे मैसेज भी मिला था कि ओवर ड्यू हो चुके हैं ये गुड कर्मा आपके, ठीक है? इनका जो रिज़ल्ट है वो कब से बहुत देर पहले मिल जाना चाहिए था आपको, लेकिन वो नहीं मिला अभी तक। लेकिन डेस्परेट होने से कुछ नहीं होगा, थोड़ी पेशेंस और बना के रखिए, ये आ रही हैं ऑलरेडी, इसलिए रीडिंग करने का मुझे मैसेज मिला है, ठीक है। एक तो ये, एक रिसीव करना, ठीक है, बहुत सारे यहाँ पे मुझे मैसेज मिल रहा है, बहुत सारे व्यूअर्स जो हैं वो रिसीव करने में डिफ़िकल्टी है उनको, किस तरह से ब्लेसिंग्स को रिसीव करना है, ठीक है। तो सिंपल आप अपने आप को कह सकते हो जब आप प्रेयर्स करते हो कि मैं तैयार हूँ, मैं अपनी ब्लेसिंग्स को रिसीव करने के लिए तैयार हूँ। तो इस तरह से आप यूनिवर्स को मैसेज पहुँचाते हो कि हाँ मैं रेडी हूँ, मेरे हाथ खुले हैं, अपनी ब्लेसिंग्स को रिसीव करने के लिए मैं तैयार हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप एक रोज़ मैसेज एक बार दस बार आप अफर्मेशन ये बोल सकते हो आप, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपने सबकॉन्शियस माइंड को भी जो कहीं ना कहीं आपको ट्रिक कर जाता है, कहीं ना कहीं वो डिनाइल वाले उसमें रहता है, क्योंकि बहुत देर से शायद जब हम लोग एक ही बात को मान लेते हैं तो वो हमारा एक बिलीफ सिस्टम बन जाता है कि मेरे पास तो मेरे साथ अच्छी चीज़ें नहीं होती हैं, या मुझे कभी अच्छे लोग नहीं मिलते हैं, ये कुछ भी, ये सारी चीज़ें जो हैं हम लोगों को रिसीव करने में ब्लॉकेजेस का काम करने करती हैं, क्योंकि ये गलत है बिलीफ सिस्टम, ऐसा कुछ भी नहीं होता, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको उस बिलीफ सिस्टम को भी वो करना है। बाकी आप मैजिकल ग्रैटिट्यूड वाली वर्कशॉप वो करके अपने सबकॉन्शियस माइंड की अगर आपको ये दिक्कतें आती हैं रिसीव करने के लिए, तो उसके लिए भी मैजिकल ग्रेटिट्यूड मेरी वर्कशॉप बहुत हेल्पफुल हो सकती है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो एक फाइनल गाइडेंस देख लेते हैं यहाँ पर। ओके, यहाँ पर किसी के लिए बहुत स्पेसिफिक मैसेज है, गाइडेंस है कि जो भी आ रहा है धीरे धीरे उसको रिसीव करते रहिए। बहुत ज़्यादा शोर मचाने का, शो करने का, मुझे ये भी मिल रहा है, मुझे ये भी मिल रहा है, मेरे ये आ रहा है चेंजेस, ये हो रही हैं। आज से 10-15 दिन के बाद हो सकता है कुछ चेंजेस आपकी लाइफ में आ, इकट्ठी आ जाए दो चार चेंजेस तो उछल उछल के या आपको बताने नहीं जाना है, ठीक है ना? बहुत ज़्यादा शोर नहीं मचाना है तो चुपचाप रिसीव कीजिए, ठीक है? चुपचाप इंजॉय कीजिए, ठीक है लाइफ को। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर शोर करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये फाइनल मैसेज था। वैसे मैं अपने चैनल जो वाइट वाले कार्ड्स हैं चैनल मैसेजेस मैं वो भी हम लोग वहाँ से भी ब्लेसिंग्स को रिसीव करेंगे। तो यहाँ पर देख लेते हैं इन इस डेक से कुछ मैसेजेस जो काफ़ी बार तो कंफर्मेशन ही होती है, जो भी मैंने मैसेजेस पहले रिसीव किए हैं उसी की कंफर्मेशन पर यहाँ पर देखेंगे हम लोग कि आ, कि अगले तीन महीने में और क्या मैसेजेस और ब्लेसिंग्स हैं जो हम लोगों को हमारे ओवर ड्यू कर्मा गुड कर्मा की वजह से आने वाली है हमारी लाइफ में, वो हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पर। तो डेफिनेटली पीपल ऑफेंडेड और ज़्यादा होने वाले हैं ऑफेंडेड आपकी लाइट से, क्योंकि आप ये ब्लेसिंग्स को रिसीव कर रहे हो। ये ब्लेसिंग आपकी तरफ आ रही हैं, शायद लोगों को भी पता है। Krishna is looking for you, where are you? <laughs> तो यहाँ पर आपको कृष्णा का भी मैसेज मिला है। आपको पता होगा कि बहुत स्पेसिफिक मैसेज मिला है यहाँ पर, तो कहीं ना कहीं कृष्णा से कनेक्ट कीजिए तो वो आपकी इच्छाओं को, आपकी ब्लेसिंग्स को रिसीव करने में आपकी हेल्प करेंगे। एक दो और रिसीव कर लेते हैं messages, blessings. Answers are coming, get ready. तो कुछ आंसर्स आपको मिलने वाले हैं, कुछ क्लैरिटी मिलने वाली है। Manage your time and routine, it's important to achieve the goals. Goals and dream की बात की है मैंने, और यहाँ पे आपको टाइम मिलेगा उसकी भी बात की है। तो कहीं ना कहीं डेफिनेटली आपका फोकस बढ़ने वाला है, आप अपने टाइम को मैनेज करने वाले हो, कुछ ना कुछ तो आप बदलाव लेकर आने वाले हो जिसमें डिवाइन आपकी हेल्प कर रहे हैं। ठीक है, ये बात हम लोगों ने डिस्कस की है बहुत अच्छे से। Your health is improving, don't worry. तो मैंने बोला ना आपको कि ये मैसेजेस कंफर्म होते हैं, तो वही हो रहा है यहाँ पर, मैसेजेस कंफर्म हो रहे हैं। सेंड हीलिंग और ब्लेसिंग्स टू समवन।
तो ग्रेटिट्यूड पे कीजिए जो भी हो रहा है आपकी लाइफ में, ब्लेसिंग्स आ रही हैं और डेफिनेटली किसी न किसी की हेल्प ज़रूर कीजिए। और आप किसी को भेज रहे हो healing and blessings. Don't argue with anyone, stay silent, stay blessed and positive. तो आर्ग्यू भी नहीं करना है आपको, ईगो में भी नहीं जाना है इन ब्लेसिंग्स के साथ, और साथ में डिस्कस तो बिल्कुल भी नहीं करने की ज़रूरत है आपको कि आपको क्या रिसीव कर रहे हो। आप चुपचाप रिसीव करिए, इंजॉय करिए। Please be polite to yourself. सबके साथ आपको पोलाइट रहने के लिए बोला जा रहा है यहाँ पर, चाहे कोई भी है वो। ये उसी के लिए जो इम्पेशंस, जिसके लिए मैसेज था शायद कि अपने परमात्मा पर विश्वास रखो, सब कुछ ठीक होगा। तो जो जिसको लग रहा है कि पता नहीं होगा या नहीं कभी भी ठीक, या ऐसा ही चला जाएगा, या किसी भी तरह की डेस्परेशन, इम्पेशंस है यहाँ पर, उनके लिए ये मैसेज है। ये मैंने सबसे पहले आपको येलो कलर से मैंने बोला था कि आपको काफ़ी सारी पॉजिटिविटी और हैप्पी मूमेंट्स, तो beautiful loving moments are coming, तो ये मैंने आपको पहले ही बताया था। तो मैसेज है यहाँ पर, the stars are waiting for you to take action, luck is on your side. तो जिन कामों के लिए आप एक्शन नहीं ले पा रहे हो, उन कामों के लिए आप एक्शन ले पाओगे। इस चीज़ की भी हम लोग ने बात की है, इस ब्लेसिंग्स की भी, ठीक है, ऑब्वियसली तो आपको सक्सेस मिलेगी। ये भी मैंने बोला कि कुछ आप अगर नया स्टार्ट करने वाले हो अगले 3 महीने में, तो वहाँ पर भी आपको सक्सेस मिलेगी अगर आप वो कॉलिंग है आपकी, जजमेंट कॉलिंग। तो मुझे एक लास्ट मैसेज लेना था यहाँ पर रखने के लिए, और मेरे पास आ गए हैं 2 मैसेजेस, ठीक है। तो ये बात की है हम लोगों ने, toxic people are leaving your life. तो किसी भी तरह की नेगेटिव लोगों को आप छोड़ोगे, ये मैंने आपको बोला है कि अगले 3 महीनों में आप फ्रीडम किसी को यहाँ पे मिलने वाली है, अपने पास्ट लाइफ को, एक चैप्टर को ख़त्म करने की और नए चैप्टर को स्टार्ट करने की। यहाँ पर secrets are out, what are they hiding. So ये कोई भी सीक्रेट हो सकते हैं जो आपके सामने आने वाले हैं। ये दोनों ही एक्चुअल में कार्ड इकट्ठे ही आए थे, ठीक है। तो ये थी आप लोगों के लिए reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए। पर्सनल सैंड रीडिंग के लिए आप सेशन बुक कर सकते हैं मेरी टीम के साथ, और मैजिकल ग्रेटिट्यूड वर्कशॉप को ज्वाइन करने के लिए भी अगर आप इंटरेस्टेड हैं, और ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.